क्या आप घर बैठे कुछ खरीदना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी e-store तो देर किस बात की अभी लॉगिन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेटफॉर्म है आपके skbmarket.in से अग तक 3 लाग से जादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा उत्देश हिना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्बाव करना है हम अपनी e-seva अगति विद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्री स्तर पर पहुंचाने जा रहे हैं skbmarket.in शॉपिंग सुकून के साथ आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार ते जस्वी यादव को लगा बड़ा जटका लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में जल्द होगी सुनवाई 25 मार्च को cbi दफतर ज़ाएंगे ते जस्वी बिहार विदान सबाबे शुरू हुआ लड़ू विवाद आर्जुएडी ने किया ट्वीट बोतिहारी में सिंगल विंडो अपरेटर, मल्टी पॉपोस एसिस्टेंट हर्तार पर कारियाले में कार हुआ बादित मुझाफरपूर में उत उत पाथ टीम को मिली बड़ी सफलता भारी मात्रा में मिला प्रतिबंदित कब सरब इंफ्लेंजा वाइरस को लेकर भी हाट सरकार अलर्ट मोड पर बिमारियों को लेकर स्वास्त महकमा अलर्ट नमस्कार मैं हूँ मुसकान असमानी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी खबर बिहार से है जो हाँ अब वधान सबा बिहार की कुछती का खाड़ा बनती जा रही है वधान सबा में एक के बाद एक विवाद कभी माइक तोड़ना तो कभी एक दूसरे पर कुरसी से वार ये बाद जरा आप हो चुकी है और अब जो विवाद शुरू हुआ है वो है लड़ू को लेकर लड़ू का विवाद कुतों तक पहुँच गया है दर असल आरजेडी के ओर से एक ट्वीट पर सियासत गर्मा गई है ट्वीट में लिखा गया है कि सामान ग्यानप्रश्ण यूँ ही क्या देसी घी के लड़ू कुत्ते पचा सकते हैं अब इसको लेकर बीजेपी बॉखलाई हुई है बीजेपी विधायक बचौल ने कहा कि अगर हम कुत्ता है तो कुत्ता वफदार होता है उन्होंने आरजेडी पर तंजकस्ते हुए कहा कि जो चोर होते हैं वही भौकते हैं वही आरजेडी के विधायक भाई विरेंद्र ने कहा कि हमें इस बात की जानकारी नहीं है लेकिन देश को लूटने का काम गोरे गोरे गाल और उजले दाढ़ी वालों ने किया है कुल मिला कर आरोप प्रत्यारोप का दो लगातार जो आ रही है और राजनीती की उटा पठक भी लगातार बिहार में अब बढ़ती जा रही है तो यह आप ट्वीट भी देख सकते हैं जो आरजेडी द्वारा किया गया है इस खबर पर जादा जौनकारी के साथ हमारे साथ विवेक पांड जूट चुक है विवेक आरजेडी ने एक ट्वीट किया है जिससे एक बार फिर से भाज़ पर बॉकल आई गया आकर क्या है यह लड़ू ट्वीट अजी बिल्कुल इस तरीके से लड़ू के लेकर जो भीहार में स्यासत के जो गई है एक सरफ जो लाली पुछाद यादव के जामानत मेली थे उसके बाद जो आर्जेडी कुल्वी में पुसी का लाहरता उन्होंने देशी लड़ू जिस यह लड़ू को बर को आजाये जाती हो भाई ज्यासत पे जुछ विए गलत जो आपनेन परके जचे भाई जदी आर्ण दी अख्याद 텃ण को Лड़ू कंल कर रहे हैं यह लोग तो हम लोग होने नहीं देंगे आपने जिस तरीके से बिहार विधान सभा के अंदर की तस्वीरे सामने आ रही है कभी माइक तोड़ना कभी हंगामा करना और अभी लट्डू को लेकर विवाद जिससे अंदाजा लग सकता है कि वहां चर्चा छोड़कर जन्ता के मुद्दो को छोड़ कर बाकी विपाक्ष और पाक्ष एक दूसरे से आपस में लड़ने में जुटे हैं इस अपने में एक दूसरे में बयान वाजिया करते रहे बयान वाजिया करनें सिसका सदन नहीं चलने वाली है इस तरीक ते है और आट रहे जो अब रहे हैं क्या आप लोग तो जो जनता की मुद्दों को बाता कर आप एक तुत्रे में लडाई कर रहे हैं तो एक तब जो तेजस्वी आदब हों जो लगतार जो बिहार के वाउं की बात करते हैं रोजगार की लेकर तो क्या रोजगार इसी तहीं कि सुद्धे पाएंगी तो इस पतका लगा है कोटे तेजस्वी की CBI के समन को वाली याच का खार इचकर दिया है काहा है कि तेजस्वी को 25 वार्च को CBI दफतर जाना ही होगा सुनवाई के दुरांग तेजस्वी के वकील ने दिली हाई-कॉट में कहाकि अगर तेजस्वी एजंसी के सामने पेश होगे त तो उससे कोई फाइदा नहीं होगा। अस्तावेच दिखाने है जो कि वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी अगर वो पेश होते हैं तो वो नहीं दिखाए जा सकेंगे। वहीं इंफ्लेंजा वाइरस को लेकर बिहार सरकार भी अलर्ट मोड पर है सभी स्वास विभाग को अलर्ट मोड पर रहने के दिशा निर्देश जारी किये गए है जिसको लेकर स्वास विभाग भी अब तैयारियों में जुड़ गया है। आपको बता दे कि अभी एक भी संक्रमित मरीज फिलहाल नहीं मिला है लेकिन स्वास विभाग ने एक एडवाइजरी जारी की है और डॉक्टरों से कहा है कि वो इंफ्लेंजा जैसे बिमारी वाले अस्पतालों में आने वाले मरीजों पर अब नजर भी रखे। सब जगत तैयारी है वेडिकल कालेज में वेव उसके लिए बेट सुरक्षित है वीच बेट हम यहां सदर में वेव सुरक्षित रखे हुए है इलाज इसका कोई स्पेस्टिक नहीं है परासिटा मॉल और एंटी अलर्डिक इसका दवा है इसने बहुत कुछ घवरानी की ब एक दिवसी अदोरे पर नालंदा पहुचे वहां पहुचकर गुरु सहाई लाल के प्रतिमा पर माल्यार पर भीवो करते हुए नजर आये जिसके बाद आरल जेडी उपेंद्र कुछ वाहा ने एक जनसभा को संबोधित किया और कहा कि 2017 में जब CBI के दौरा लालु परिवा के अकूत संपत्यों की जाच की गए थी उस वक्त मोख्यमंत्र नितीश कुमार ने ये कहा था कि आरजेडी को आरजेडी के लोगों को भ्रष्टचार के सवाल पर आगया कर जवाब देना चाहिए इस तरह से एक पार जांटी प्रक्रिया जब दूरू हुए थी राजेडी के लिए काओं के उपर ताबू समय को हजा शक्रम ने कि देश कुमार ने यहीं तरह कर संबन दोल लिया था कि भर्ष्टचार के आरजेडी के उपर उन आरजेडी को जवाब दाजेडी के लिताओं को देना चाहिए एको जहां सरकार गरीब लोगों तक सरकारी आवास उपलब्द करवाना चाती है ताकि लोगों को पक्की छट मिल सके और वही कुछ अदिकारी मिली भगत से मोटी रकम लेकर लाभार्थियों को इस योजना से दूर कर रहे हैं बार्ड में भी कुछ ऐसा ही मामला सामने आया जोहां प्रधान मंत्रियावास योजना का लाभ लेने के लिए लोगों से मोटी रकम की मांग की जारी है जिसको लेकर लाभार्थियों ने सीम नितीश कुमार से लिखित शिकायत भी की थी सीम ने जाच के आदेश पी दिये थे जिसके बाद स्डियम ने पंचात के लोगों की शिकायत जानने के लिए नोटस भीजा नोटस मिलते ही लोगों ने अपनी शिकायत दर्शकराई और ग्रामेडों ने अधिकारियों पर मिले भगत का आरोप भी लगाया है पर अपना निवेदन किया था कि यहां ब्रहष्टा चार हो रही है यहां मतलब मधुमिता नाम करके विकास मित्र है उसके पती सुनीर रविदास है उनके मतलब ससुर राजो रविदास है साड़ा का साड़ा वहां रूपमट मचाय हुए है 30-40,000 रुपिया ले लेते हैं, पहले भी ले लेते हैं, मतलब कि जिस सोची पहले भी ले लेते हैं, उसके लिए पीडियो साहब उनके घर पर लगा करके पैसा उगाही करवाते हैं. बिहार सरकार द्वारा पिछले कई सालों से सिंगल विंडो ऑपरेटर और मल्टी पर्पस असिस्टेंट हर्ताल पर हैं. संग के नेताओं ने बताए कि राजव्यापी आंदोलन के तहत ऑपरेटरों ने हर्ताल करने का एलान किया है और सिंगल विंडो ऑपरेटर और मल्टी पर्पस असिस्टेंट के हर्ताल पर जो आने से जिला निबंधन एवन परामर्श केंदर का काम कास्प पर भावित रहे है अधिए ऍल कि लीयर कर्मी कि पीछिले दिन चार सील से सरकार को अभगत करा रहे हैं हम अपनी मांगों से लिकिन सरकार हमारी मांगों को नहीं मान रही है इसी बज़ाख से हम लोग विबस होकर ये हरताल पे बैठे हैं हमारी चार-पांच मांगे हैं जिसको हम लोगों ने लिखीत रूप से कएक बार सरकार को परसासन को बीभीयम को जो जो इसे संबंधित डिपार्टमेंट और कंसर्ण परसन है मैं उनको हम लोग उनको अल्रेडी दे चुके हैं लेकिन दो-तीन बार इ तो ही ज़ारी रहेगा फिलाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए क्या आप घर बैठे कुछ खरीबना चाहते हैं क्या आप खोच रहे हैं विश्वसनी e-store तो देर किस बात की अभी लॉग इन करें skbmarket.in skbmarket.in देश का सबसे तेजी से बढ़ता ओनलाइन शॉपिंग और सर्विस प्लेट फॉर्म है आपके skbmarket.in से अब तक 3 लाग से ज़ादा संतुष्ट ग्राहक जुड़ चुके हैं हमारा देश इना केवल उत्पात बेचना है बलकि आत्म निर्भर भारत का निर्मार्व करना है हम अपनी e-sevah गतिविद्या यानी ओनलाइन व्यवसाय को अब अंतर राश्ट्रे स्तर पर पहुँचाने जा रहे हैं SKB Market.in शौपिंग सुकून के साथ 83 दिगजों से जानेंगे राजनीतिक दावपेज अफसर शाहों से मिलेगी अंदर की जानकारी तांसर से लेकर विढ़ायक तक आईयास से लेकर आईपी अस्तर सबसे होगी बार शक्सियात शनीवार रवीवार शाम साथ बजे सिर्फ प्राइम टीवी पर ब्रिक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी अब खबर मुजफर पूर से है जहां उत्पार टीम को एक बड़ी सफलता मिली है एक पिकप से भारी मातरा में प्रदि बंधित कफ सिर्फ को पक्ड़ा गया है और इसके साथ ही मौके से दो लोगों को हिरासत में भी लिया गया है साथ ही एक दैने धंदे बास को पूलस ने गिर अफ्तार भी किया है को एक बेहादी बड़ी सफलता मिली है दौरान पुलिस ने भारी मात्रा में प्रतिबंदित कफ सीरफ को बरामत किया है वहीं उतपाथ टीम को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है खबर मोतिहारी से है जहाँ पुलिस को बड़ी सफलता लगी है पुलिस अधीक शक ने प्रेस कॉंफरेंस कर बताया कि चार्ट से पाच अग्यात अपराधी एक साथ इखटा होकर किसी बड़ी घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे थे तब पुलिस को इसकी गुप्त सूचना मिली और पुलिस ने तुरंत घटना स्थल पर पहुच कर अपराधियों पर कड़ी कारवाई की है पुलिस नालंदा में रहुई प्रकंड में लगतार पंच्वयतों में डस्ट्रिबिन वित्रन का शुबारंब किया गया है रहुई प्रखंड के तीन पंचायतों हवनपूरा, दोसुत और इसाथ संग में लोहिया स्वच अभियान की शुरुवात हुई है वैस अभियान में डस्ट्रिबिन वित्रण की शुरुवात की गई हवनपूरा मुख्या ने बताया कि पंचायत में सभी 11 वाड़ों में कुल 1750 हरा रंग का और 1750 नीला रंग का डस्ट्रिबिन का वित्रण किया जाएगा इसके साथ ही लोगों को सफाई के लिए जागरुक भी किया जा रहा है थेला टोटो रिक्सा जस्ट्वीन की बित्रण का कार्ज करम था गरान पंचायत राज हवनपूरा में आज से सुरुवात किया गया है लगवग शवदा सोक लगवग वित्रण कर दिया गया है यतना बाट में जी सुष्टा करमी है ठिलेवल चालाइक है उनको हरी जंडी देखा करके रवानक किया गया जिसमें प्रक्रण विकास पतादिकारी मुझूद थे हम भी मुझूद थे हमारे परतिनीदी मुख्या अब पुल मुझूद थे इसमें देखे सबसे वड़ी चीज लोगों को समझा पड़ेगा ग्रामीन लोगों को जो योजना चल रहा है इस योजना के मतलब यह है कि देखेई इस सब्सक्राइब चलता था पहले सहरों में अभी चल रहा है सहर से द्रहात में आया तर्छार को यह समयना पड़ेगा कि नहीं हम जो मेरा जो डश्टवीन मिला है इस महूं के पर हमारे विडियो सहाब मुखतितिक रूप में काल अगमन हुआ कि उसके बाद समी मेरे पास दस बाढ़ में कूड़ेदान का बित्रन किया जाएगा एक बढ़्यार को अलग चाट चाट गर एक और जहां सरकार महिलाओ की सुरक्षा को लेकर ना जाने कितनी योजनाय चला रही है लेकिन महिलाओ अभी भी असुरक्षित ही महसूस कर रही है चाहे वो घर में हो या फिर बाहर महिलाओ उत्पीडन की घटनाए लगातार बढ़ रही है एक ऐसा ही मामला भागलपुर से सामने आया जहां महिला के पती ने अपनी पत्नी के साथ बुरा व्यवार किया महिला को घर से बेघर कर दिया और इतना ही नहीं महिला के साथ मार पीट भी की है आपको बता दे कि महिला का पती अपने पतनी से पांच लाग की डिमांड कर रहा ता डिमांड पूरी नहीं होने से महिला को घर से बेघर कर दिया गया हर बखार समान पैसा मंगता रहता है यह अमेरी बेटी को देखना ने चाहता है रबगत मार पीट हमेशा हमेशा जब से गया कभी खूस ने रही ओचछ अच्छा से ने रखा उसको हर मेशा मार पीट सिप मार पीट अउंकल बोल रहे था कि उनका किनी के साथ नजाज समन्द यहाँ उसकी भावी के साथ है, तो इसी कारण मां पट्ष करता हूँ। हाँ, साधी वाद हमको पता नहीं था, कुछ उसके भावी के संस करना चाहिए संबन था, इसके होज़ से मुहार पिट करता था, हर्दम भगाते रहता था, पैसा मांगने के लिए घर ने बोलता था, इस वार क्या बोल के बेजा था, कितना पैसा कर दिमानी किया था, इस वार मार के भगा दिया, वस निक लो घर से यहां यहां नही रहोगी, मार पिट करके भगा दिया, थाना में दिया इनका लिखित सिकाथ, तभी दस आर कर दो लाग है, इस वार मांग लिया, पंच लाग, कहां पे आपने बेटी का साधी के था, मिर्जा चोकी बाभूपूर में, नारंदा में अग्यात चोरो ने हमला बोल दिया, चोरो ने युवा को चाको से गोत कर रिर्मम हत्या कर दी, आपको बता दे कि पिछले छे मैनों से बन रहे, फोर लेंज सडक निर्मार डिपार्टमेंट में काम कर रहे, युवा क पर हमला बोल दिया, युवा क रोजाने की तरह रात में पहरा दे रहा था, इस दौरान चोर अग्यात चोरो ने युवा क पर हमला बोल दिया, आपको बताई के शरीर पर गंभीर चोड के निशान है, जिसकी सूचना पर पोछले पोलस सब्रता की पहच्चान कर ली है, गटना की सूचना पाकर परिजन मौके पर पहुचे मृता के परिजनों और अस्थानिय लोगों ने सड़क को जाम कर पुलिस के खिलाफ नारे बाज़े करते हुए विरोध पदर्शन किया और आग जनी भी की जिसके बाद गटना स्थाल पर पहुचे पुलिस ने परिजनों और स्थानिय लोगों को समझा बुझा कर जाम खुलवाया और पुलिस नम्रिता की हुआ की डेट वर्डी को कबजे मिलेकर पंचनामा करते हुए पोस्ट मॉटम के लिए भेजती है और अब आगे की कारवाई में भी जुट कई है का नाम हो लड़का का लड़का का लड़का का लड़का का लगा जिसकी सूचना मिलते ही मौके पर पहुचे पॉलिस ने पहले तो मृता के शब को कबजे मिलिया पोस्ट मॉटम के लिए बेजा साथ इसाद मृता के परिजनों को समझा बुझा कर जाम भी खुलवा है लेकिन परिजनों का साफ तौर पर ये कहना है कि हत्या की गई है युवा की जिसके लिए वो प्रदर्शन कर रहे हैं परिजनों ने हत्या का रोप लगाया और सड़क भी जाम किया है तो बीजेपी सांसद रविशा का प्रसाद प्रेस कॉन्फरेंस कर रहे हैं तो चलिए सीधा आपको दिखाते हैं प्रेस कॉन्फरेंस में राहूल गादी पर क्या कुछ बयाद देते हुए नजर आ रहे है क्योंकि राहूल गादी ने प्रेस कॉन्फरेंस की थी 140 करोर पीपल अव इंडिया इंडियन डिमॉक्रसी यह बड़े सवाल न उनसे माफी की बात बीजेपी क्यों मांग रही है और आज भी बीजेपी दुबारा कह रही है कि आपने विदेश में ये कहा कि अमेरिका और योरप को भारत के लोकतंत्र की गिरावट पर नोटिस लेना चाहिए मतलब हस्चेप करना चाहिए आपको याद होगा कि जब मैंने प्रेस की थी तो कॉंग्रेस के मित्रों ने मुझे क्या हमला नहीं किया था नेक्स जिए उनने टारिफाई किया था कोई स्टेट्मेंट तो हमारे बीजेपी के मीडिया सेल ने उनका ओरिजिनल भाषन जो था उसको लगा दिया और जो मैंने यहां आप लोग को बोला था वो भी लगा दिया उसके बाद कॉंग्रेसी खामोश हो गए राहूल गांधी की आदत हो गई है विदेश जाएंगे तो भारत के लोकतंत्र भारत की जनता एक तो चालिस करोड की भावना